जमसेतपुर का वहाँ बॉर्डर जो एने सटी थिरी से बारीडी होते वे साक्षी आता है वहाँ गाह लुपंगडी वहाँ की महला पस्टासी खड़ी हुई है और इनके साथ भीड देखिए इनके समर्थन में जैसे लगता है कि बिधाय का संसत चुनावक लड़ने आ रहे ह लेकिन महिला अगर इतना भीड ला रही है तो इनका कुछ तो उस छेत्र में दबदबा है आज उस महिला उस महिला से जानने कोशिश करते हैं कि आपको चुनाव लड़ने का क्यों जरूरी है मेरा नाम मोनिका महतो है और मैं हुरलूंग पंचायत के लुपंगडी गाहों स अब से पहले नमस्ते सभी को आपके चैनल को भी चुनाव लड़ना जरूरी है क्योंकि एक पद में रहके ही आप सेवा तो करते हैं लेकिन पद में रहके सेवा करने का अलग ही यह है उसमें आपको सपोर्ट भी बिलेगा और आपका जिम्मेवारी भी होगा कि अपना पू पूल बशल्स साथ्जी हो गया भी जय गयगा अवर उस चेत्र से बहुत अधिक भिख्षित हो रहर है तो वहां बिकास में रहें क्या क्योंग भी कम हैं और शाष्चे अब है अब देख सकते कि जमसितपूर का आज 50 साल हो गिया विकास के लिए टाटा इस्टील का 100 साल हो गिया लेकिन आज भी विकास नहीं हुआ जिसके कारण है कि महिला पत्यासी पूरी तरह चुनाव में उतर चुकी है अब देखना है कि महिला पत्यासी चुनाव जीतने के बाद कितना विकास करती है वह विकास आम जनों के लिए होता है कि नहीं होता है यह पंचाई चुनाव के बाद ही पता है मैं जीला परिशा से एट से लक्षमी देवी महिला के लिए जो सबसे बड़ी समस्या है जो कि आज महिला बहुत सुरक्षित महसूस करती है लेकिन बहुत हद तक हमारे चेतर में इसका सुधार हो चुका है और हम पूरी कोशिस और सब महिलाओं के साथ मेरा करें उनको उनकी साहता करेंगे हमेसा ततपर रहेंगे उनके लिए महिला सुरक्षा सबसे बड़ी हम लोगों की महिलाओं को लेकर के जो उनके परती विचार है उनको करना चाहिए यह हम लोग अपने मन में हमने ठाना है कि अगर महिला महिला को जीत करके यहां लाया जा रहा है तो महिला के लिए सबसे आगे सोचना सबसे हम लोगों की सबसे जरूरी चीज़ है पानी के लिए सबसे बड़ी समस्या है हम और मेरे पती ने मिलकर के 11 साल से समस्या का समाधान करने की बहुत कोशिच की है और काफी हद तक इसका समाधान हो चुका है और अगर जनता हमें जीत करके लाती और हम जीते हैं तो हम उन्हें वादा करते है कि पांच साल के अंदर द्वारा ही है यभारा जिब हम जीला परिशयद में थे उसी समय हम लोगों ने उसका चिला न्यास किया था और सरकारी काम हो रहा है और असी परतिय सथ हो चुका है और बीस परतिय से और जीत हम अगि पूर कूआ पहले भी पान साले जिला परिशत की सदसे रही है। बहुत सारे पानी पे, सड़क पे, बिजली पे, महिला सुरक्षा पे इन्होंने काम भी किया है। और उस काम को हमने आगे बढ़ाया था। निस्सीत रूप से बागबेडा जलपूर्ती योजना का काम 85-85% हो चुका है। पिछले कारकाल में भी हमने लगतार संगर्श किया। और जिसका नतीजा है कि आज 85-80% काम कंप्लीट हुआ है। आने वाले दिन में हम लोग इसके ल दूरा कराकर बागबेडा किताडी धागी डिके छेत्र के लोगों को घरगर पानी पहुचाने का काम करें। जिला परिसाथ छेत्र संख्या पान से गोड़ा बंदा छेत्र जिला परिसाथ का सदस के रूप में। और वार्वान की पंचाइद किसी के कहने से मैं नहीं बना थिर्ट मेरा प्रस्तावा के उसके नाम डालमर मांकर वह दिया जाता निया मनता है वह मैं प्रस्तावा को मेरा नम कडाकर गोड है मैं पहले देवघर पंचाइद का पंचाइद समिती था अभी मैं इस बार हम मेरा धरम पतनी स्रीमती कादम बनी गोड जमसेदपूर चाज से जिला परशिद का अमीदबार है और हम लोग इस पंचाइद समीति का होने का नाते में चेत्र का दुख दर समझते हैं इसलिए हम चाहते हैं कि हम लोग जीला परिशद अगर हम लोग जीतेंगे हमरा चेत्र का सरवगिन विकास करेंगे कोई किसी को मतलब किसी तरह का मतलब उच नीच परिशद नंबर साथ से लड़ने चुना है का परशुडी गोल पाहडी हरल गुटू किताडी बावन गोड़ा सलगाजूरी शोपोडेरा मैं दल्दली शहत्र से जिलापर से चार्प की केंडिडिट हूँ और मेरा एक ही मुद्दा है स्वास्त के क्यूंकि मैं गाउं शहत सबसे बड़ा समस्या है क्योंकि वहां से सदर पर्शाव करने के लिए सदर होस्पेटर आने के लिए कम सकंप 45 किलोमेटर आना पड़ता है या तो यह बीज में कहीं कोई स्वास्त का कोई यह नहीं है कि अधर नाम पर्दिप भुआ है जिला पर सेवन से खारा हो रहे हैं परसुटी से चंदन याजो यादो जी समाज से भी आज हमारे साथ है और साथ भी ऐसा कि किसोर यादो के पूरे परिवार के साथ चंदन यादो जी कल तक विधायक जी को सवाल उठाने चंदन यादो जी आज चुनावी समर्थन रत को अपने साथ लेकर आ गए हैं चंदन यादो जी आज आए हैं किशोर यादो के समर्थन में किशोर यादो मेरा बास समझेए जो समाज का काम करता है उस वेक्ति को आना चाहिए और किशोर ने काम किया कोर्णा में लोग जो दुपके वे थ किये और कोर्णा ने दिखाया है कि किशोर क्या है तो ऐसे लोग को तो आना चाहिए इमंदार लोग को चुनाओं में आना चाहिए और यह एक दो नहीं अगर उनको एक वोट पड़ेगा विपक्षी को तो इनको एक हजार वोट पड़ेगा यह चंदन यादव का दावा आ रिस्ता है समाजी के रिस्ता है जो लोग काम करते उसके साथ तो हम भी है वो किसी भी पार्टी के पार्टी इतने पार्टी लोग कंडेट आए उनके पिछा नहीं आप नाम बताइए एक नाम बताइए जो किसोरियादव का टक्कर में हो नाम बता दीजी एक नाम इन्होंने खटा है कुटता ऐसा लच्मी देवी के उनकी वाइफ उनके परिवार एलम देखें नहीं है कि कौर्णा में कौन क्या हो रहा है कौन क्या हो नहीं हो रहा है लेकिन जहां सेनिटाइजर की बात हो वहां काम किया जहां राशन की बात हो वहां काम किया स्वास्त में काम किया फि कोरोन ने करो ना काल में सेनेटाइज सर ले कर यह अनेक तरह का सेवा किया इसलिए चन्दन यादो जी आज उनके समर्थन में अब देखना है कि या समाज सेवा बोट में कितना क्या रूप लेगा किसे और यादो जी की धर्म पत्नी क्या चुनाओं में जितेगी यह तो सवाल पंचाई चुनाओं के रिजल्ट के बादी पता चलेगा पती मुण्ड़ पंचासी किताडि मैं पूर में पंचासी दस रही हूँ और ये चुनाओं पर्व है और में आप लोगों के मध्याम से मैं जंता को और ग्रामborसी को कहना चौँगी कि चुनाओं पर्व के तरह मनाए एक दूसरी मधेद न रखे और दूसरी बात बोलना चौ तक हो कि एक बार उन लोगों ने मुझे बहुत भारी मतों से जिताया था तो एक बार फिर से मुझे और लोग अपना असिरवाद दे और निरवाचन संक्या 13 से मैं आज पंचास्वमी सदस्त का नमने संकी हूँ जो भी मेरे से बन पाता था मैं 358 दिन खड़ी होती थी उस त तीन साल पूर्व हम लोगों को पंचास्वमीति को फंड मिला था और भी बहुत मलब कम में 10 लाग 15 लाग के लगभग मिला था जो कि योजना लेने में हम लोगों को दिक्कत के शामना पड़ा तो आने वला समय में हमारे हमन जी को मुखमंतर हमन दा को मैं कहिना चाहूंग क्योंकि उसने इतना मोका दे इतना बड़ा मोका महिलाओं को दिया खासकर अंसुसी जन जाती के महिलाओं को और फिर से उनको एक बर अपने तही दिल से मैं धन्याबाद बूलती हूं कि दादा आपने बहुत अच्छा कारे किया लश्मी बोद्रा है मैं उत्री किताडी से खड़ी हूं पंचाज समीति के पद में पिछले दस सल से हम वाड में राके काम कर चुके हैं फिलाल अभी अगर ग्रामबाशी का असीरवाज रहा तो आगे जो भी बन पड़ता है अम उसके लिए काम कर से हुए पानी की समस्या है बिजली है और शिक्षा में भी है जो कि स्कूल में जो मनमना क्या है फी वसूला जा रहा है नीजी स्कूल में उन पर लगाम लगाये जाएगा और बिजली का व्यवस्ता है ऐसा किया जाए कि 24 गंटा बिजली रहे गोविनपूर छेत्र में हर एक छेत्र में और पानी जो की सरकर दिया हुआ है मगर घर तक नहीं पहुच पाया बहुत ऐसे घर है गरीब लोगों का जहां की पानी नहीं पहुचा है और रोड नाली बहुत गंदा रहता है रोड जैसे मगर उनके पास है कि घर से बाहर निकलने के लिए नहीं जा जाते तो उनको लिए घर में ही काम मिले ऐसा व्यवस्था किया जाए योजना बनाएगा आप देख सक रहे हैं कि महिला अपना दर्द ब्यान कर रही है कि बश्चाशार पंकुत लगा जाए और महिला लोगों को हात निर्बर बनानी के लिए या पूरी संगर्स जारी रहेगा अब देखना है कि चुनाओं के बाद चुनाओं जितने के बाद या जो वादा किये हैं इसमें कितना उतरती है दोग पारिमुर्मुजी के समर्थन में आए हुए है महिला पत्यासी है और वाटन पत्दस पे खड़ी हो रही है और हम लोग चाह रहे हैं कि यह विजय होकर हम लोग के इससे जमस्यत्पूर में इतनी भी महिलाओं की समस्या है इन समस्याओं को निदान करे और आसा ही नहीं उम्मीद करते हैं कि पूर्ण जीत होगी हमारे साथ बाली मुर्वू जी है करना उसके साथ साथ हमें सिच्छा स्वास्त सभी अभ्यान लेकर चलाएंगे उसका विकास करें अनामिका मुखर जी एक नंबर गुडाम एक नंबर से बुला जीला परिसत के लिए हैं मेरा नाम है आसा कुम्भकार जमसेतपूर चेतरह चुन जीला परिसत संक्या 6 से चुना करने के लिए आज उन से बात करते हैं अश्यक्त चुना में इसलिए खड़े हो है अमारा झिर का विकास के लिए अपना खेतर में बहुत oasisा बहुत शमस्या है जो कि पिछले परिसत के दोरा वसब नहीं हो पाया है तो हम सोच रहें कि छेतर के जानता छेतर का जानता का वि प्रश्राइब करें पर वहां डोक्टर लोग सही समय में उपलब्द नहीं हो पते हैं एडी लाइब के वीडियो को लाइक कीजिए चैनल के सब्सक्राइब कीजिए और एडी लाइब के पूरी टीम फ्रसे सभी को धन्यवाद